पंजाबी सिंगर सिद्धू मुसेवाला की माचरण कौर ने IVF तक्नीक के जरिए बेबी बॉय को जन्ग दिया है। ये खुशकबरी दिवंगत गायक के पिता बालकर सिद्धू ने अपने सोशल मीडिया के जरिए दी। आपको बता दें, सिद्धू मुसेवाला की माता ने 58 साल की उम्र में IVF तक्नीक की मदद से गर्धारन का फैसला लिया था। फरवरी में सिद्धू की मा चरण कौर ने IVF ट्रीटमेंट कराया और मार्च में एक बच्चे को गर्धारन करने में सफल रही और इस बात की पुश्टी सिद्धू मुसेवाला के चाचा चमकौर सिंग ने की थी। सिद्धू मुसेवाला का चोटा भाई जिस IVF तक्नीक के जरिये दुनिया में आया है। क्या आप उसके बारे में जानते हैं? अगर नहीं तो जानिए डॉक्टर से की कैसे होता है IVF तक्नीक का इस्तेमाल। आप्राटरी में उमनों इंप्रियों बनाते हैं और उनके घर्ब में डाल देते हैं। किला सेफ होता है उन्डेट पर्सें और इसकी रेटिंग कितनी रहती है अल्रेट पर्सें संसेफूल होता है। 40-90 थे नेंदों अगज्ट पर्सें सेंट्वल का। यह कितने से कितने उम्र की महिलाएं इसको करवाती है यह उम्र का 50 से पहले कोई भी करवा सकता है जो भी अबव 18 और 50 यह तक की महिलाएं करवाती है तो हमें बताएंगे क्या कि ज्यादा से ज्यादा किस एज की महिलाएं 35 years plus की ज्यादा होती है क्या कारण होता है IVF करवाने का मुस्की तो टुबल ब्लॉकेड होता है और इनी रीजन वो लोग ज्यादा करवाते हैं या किसी का किसी बीमारी के कारण या एच फैक्टर के कारण अंडेदानी नियंडा बनाना बंद कर दिया है वो लोग करवाते हैं और मुझे कुछ सब्सक्राइब करवाते हैं लोग या फिकर फैक्टर कुछ में यह तो इसमें क्या शीरा निंजाव लगता है यह खिला लोग कर सकते हैं या दो महीं में कर सकते हैं बहुत लोगों की सवाल होती है कि पहुछ्ट कितना पड़ यारता होगा में लाग के अंदर हम लोग में करते हैं एक लाग के अंदर नहीं और आई विएफ के बाद कोई कॉप्लिकेशन होती है क्या वुमन को नाइए कोई कॉप्लिकेशन नहीं होता है या आप्सक्रीश इप